सो स्टार्ट करते हैं फ़स्ट और सेकें नुमेरिकल पहला नुमेरिकल आपके सामने इथरिस्टर कैन बी स्विज्ट फ्रॉम नॉन कंडेक्टिंग स्टेट टू कंडेक्टिंग स्टेट बाई एप्लाइं पहले स्टेप्मेंट है मिट्टा वोल्टेज मोर देन दर फॉरव फास्ट फास्ट फ्रस एत य जाए फिर्स फेंट फॉर्ट ऐं लास्ट सॉलस नए सेकिंबधो और तरो करेक्ट तो देखते हैं क्या वूचा ही इंसे पूंग स्टेक्टर forward conduction state या अगर मैं बात करूँ off state से on state को यानि कि जो हम से पूछा जा रहा है on state के कितने method है तो पहला method देखता हूँ voltage more than the forward break over voltage अगर पहले statement को समझता हूँ तो पहला statement क्या कह रहा है if VAK is greater than BBO ठीक है तो अगर आपको याद हो अगर आणिट कैतोर वोल्टेज जुह ब्रेक और वोलटेज से जढ़ा होगा तब क्या होगा जो जनक्शन जे बन और जो जे चरी थे फारवरड बाइस थे यह जनक्शन दो जो इखर या था रीवर्स बाइस होगा जैसे ही Anode to cathode voltage breakout voltage से ज़्यादा हो जो J2 junction reverse bothers the ता वो क्या हो जाएगा avalanche breakdown हो घजsung भी forward bias हो स्जाएगा अनोर current जो है क्या हो जाएगी ledging current से ज़्यादा हो जाएगी हमारा SCR क्यों हो जाएगा on हो जाएगा यानि कि पहला statement बिल्कुल सही है ठीक है next बात करनो a voltage with high dby dt अगर आपने second method पढ़ाओ if dby dt if dby dt is high is high तब क्या होगा अगर rate of change of anode to cathode voltage with respect to time is high then क्या होगा जो junction j2 है वो क्या हो जाएगा forward vice हो जाएगा जब junction j2 forward vice हो जाएगा तो हमारा जो str है वो क्या हो जाएगा on हो जाएगा ठीक है यानि कि second statement भी बिल्कुल सही है third statement की बात करते है positive gate current with positive anode voltage अगर मैं इस diagram को बनाता हूं तो आपका SCR तो बिटा यह रहा यह रहा anode यह रहा cathode और यह रहा आपका gate current ठीक है तो anode to cathode तो यह plus हो गया और यह minus हो गया तो positive anode to cathode voltage तो statement में बिल्कुल सही लिखा है positive anode to cathode voltage third or fourth statement में बैट अगर मैं gate pulse की बात करता हूं तो क्या होगा बिटा यह रहा आपका external resistance जो की current को थोड़ा सा limit करता है यह एजी और यह रहा आपका दीजी तो जो gate current है that is कैसी होनी चाहिए this should be positive तो यहां क्या लिखा है चौद अप्शन में तो यह रहा यहां थार्ड श्टेटमेंट में क्या रहा है positive gate current तो यह statement बिलकुल सही हो गया यह निकि फास्ट सेकिंड और थार्ड स्टेटमेंट वह बिलकुल करेक्ट है तो ऐसा कौन से ओप्शन में दे रहा है एक ही ऑप्शन देखाई देखाई रहा है फास्ट सेकिंड और और करेक्ट यह option आपका है C तो C option is question के लिए बिलकुल सही हो गया ठीक है नेक्स्ट सेकिंड नमबर का question देखते हैं consider the following statement SCR can be turned on by पहला पहला statement है मारे सामने है applying anode voltage at a sufficiently fast rate तो यहां पर आपने देखाऊ यह बात कर रहे है हाई हाई डीवाई डीटी तो definitely जब आप हाई डीवाई डीटी वोल्टेज लगाओगे तो जो जे टू जंच्ट रिवर्स वाइस था वो क्या हो जाएगा फर्वरड वाइस हो जाएगा और आपका SCR on हो जाएगा यानि कि यह statement बिलकुल सही है नो नेक्स एप्लाइं सफिशेंटली लार्ज लार्ज एनोड टू एनोड वोल्टेज वी एक शुट भी ग्रेड देन बीवी यह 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 स्टेटमेंट भी बिलकुल सही है क्योंकि अगर आप SCR का यह टेंपरेटर पर्टिकुलर लेवल से हाई कर दोगे जैने वह स्टेटमेंगे तो दिस आप्शन इस रॉप्शन इस रोंग तो ठीक है अगर नेक्स स्टेटमेंट को एक अप्लाइं देशेंटली लार्ज गेट करेंट लार्ज गेट करेंट नाव अगर गेट करेंट इस हाई गेट करेंट क्या होगी हाई होगी तो जो SCR है SCR इस a is a charge controlled charge control device controlled a device ठीक है ना चार्च यह होता है क्यों बराबर होता है इन 2T so for a fixed charge for a fixed charge if the magnitude of gate pulse if the magnitude of gate pulse is increased then the width of the width of the gate pulse is decreasing clear है यह आतक बास सबंगे तो जितनी ज्यादा हम gate current apply करेंगे उतनी ज्यादा pulse हमें कम लगानी पड़ेगी कम विद की ठीक है तो यह statement भी सही है यानि कि यह चौथा statement भी हमारे सामने बिलकुल सही है तो second question मुझे क्या दिखाई दे रहा है first भी सही है second भी सही है और fourth सही है third गलत है तो जहां जहां third है उसको cross कर लो फटा फट यह सारी option गलत होगा एक ही option मेरे सामने निकल किया गया that is C तो इस question का जो correct answer होगा वो C बिलकुल सही होगा ठीक है या तक next question देखते हैं now next question देखते हैं third question है the normal way to turn on SCR is by pair option है break over voltage B option appropriate anode current and C option appropriate gate current and last option is none of these ठीक है so the best the best method best method to turn on to turn on SCR is gate triggering gate triggering ticket because the gate triggering to have just a train of forget plus from apply करते हैं इसे जो लॉसे सोते हैं वो क्या हो जाते हैं reduce हो जाते हैं इस वचे से जो है method use करते हैं that is called gate pulse या वीटर ट्रिगरिंग मैथ हर सो C option में रखा एप्रप्रेट गेट करेंट अब एप्रप्रेट गेट करेंट की बात करता हूं हाँ तो वी यूज हाई magnitude हाई magnitude हाई magnitude गेट करेंट गेट करेंट ठीक है इसका ऑप्शन जो है वो सी सही हो जाएगा ठीक है नाव फोर्थ कोशन देखते हैं इन से अर्थ सप्लाइब वोल्टेज जनरली फिलिंदी ब्लाइक सब्सक्राइब वोल्टेज एक्वल तो लेस्ट ग्रिटर देन एंड लास ऑप्षिन अनन अब इस ठीक है अगर मैं बात करता हूं इस गेट करेंड जीरो इ सब्सक्राइब आपने देखा हो जैसे ही हम गेट पल्स लगाते हैं या गेट करते हैं या गेट करन को अपलाई करते हैं जो एनोट टू कैथोड वोल्टेज है जादा लगता था जब जीरो होती थी तो जैसे ही हम गेट पल्स को लगाते थे जो एनोट टू कैथोड वोल् is decreasing ठीक है तो इन जनरल हम जो ट्रिग्रिंग करते हैं वो गेट पास से करते यानिकी हमें आज्यूम करना पड़ेगा वी आर अप्लाइं दे गेट ट्रिग ठीक है अगर गेट ट्रिग्रिंग कर रहे है दिन एनोड टू कैफर डोल्टे इस लेस दें दा बी बी यो तो टैड ठोट प्र ड्रोल गेसे इस दिख्रीज इस इंक्रीस रमेंस तो घारम ने करक्रिक टर्टेक्रिस्टिक को भी देखा उग एज गेट करण इंग्रिज ँट करेंड टेंगिराइज तैट बहल टेज अन्तट बहल टेट इस आर इस कौशन का अंसर सही होगा इस डिक्रीज्ट इस कोशन का अंसर सही हो गया ए कि रहे यहां तक आई होप सो थार्ड फॉर्ट और जो फिफ्ट कोशन है वो बिलकुल क्लियर हो गया हूं ठीक है यहां तक